यूपी के सुल्तानपुर में धन्पत गंज पुलिस में चौकाने वाला खुलासा किया है। असल भीखनपुर निवासी किरन जायसवाल ने 27 सितंबर को पुलिस में शिकायत की थी कि दो अग्यात चोरों ने उसके घर में चोरी की घटना को कारिफ किया है। चोरी करने के बाद महिला ने अपना से दिवार से लड़ा कर फोड लिया। और बाद में स्वयम भी मीन की गोलिया खाकर जान भूच कर भुहार लगाई। चोरी के सामान को महिला ने किचन में चावल के डिब्बे में छिपा कर रख दिया था। फिलहाल महिला ने अपना जुर्म कुबूल कर लिया है। साथी पुलिस में चोरी का समान भी बरामत कर लिया है। अस्थाना दक्ष के ही नेतित में टीम गठित की गई थी और अस्थानी पुलिस दोरा इस गठना का सफल अनावरन करते हुए यह पाया गया कि जो वादनी थी मुकदमे की किरन जैसवाल वो अपने दिवरानी का और अपने ससुर के सारे जेवरात को हड़पने की नियत से उसने यह प्लॉट रचा था उसने अपने करीब अलप वैस कुत्र को रसियों से बात दिया था और आरी से उनके बखसे का ताला काटने के बाद से जो है उनके गहनों की चोरी कर ली थी कड़ाई से पूझताच में उसने अपना जुर्म एकपाल किया है और समस्त जो चोरी गए गहने थे उनकी बरामदगी की गई है आज उसकी निशान देही पर बरामद गहनों के साथ उसका चालान नियाले में किया जा रहा है सुल्तानपूर से 944 न्यूज के लिए अनिल गुपता की रिपोर्ट